मेरे परिवारजनों, कांग्रेस के नेता कैसे झूठ बोलते हैं, इसका उदाहरण धान की खरीद भी है। ये, ये समझना, मैं बड़े डिटेल में बताऊंगा आज आपको कितना झूठ बोलते हैं आप देखिए। पिछले नौ सालों में ही भाजपा की केंद्र सरकार ने छत्तीसगढ़ के धान किसानों से एक लाख करोड़ रुपए का धान खरीदा है। कितना? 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 ये दिल्ली की भाजपा सरकार ने खरीदा है। और यहां कांग्रेस वाले झूठ बोलते हैं, ये पैसे उन्होंने दिए हैं। धान की खरीद का पैसा किसानों के बैंक अकाउंट में जमा हो, बिचौलियों के पास न जाए, ये प्रबंध भी आपके मोदी ने पक्का कर लिया है। इसलिए छत्तीसगढ़ के धान किसानों की खुशहाली की गारंटी भी भाजपा ही दे सकती है। और मेरे धान किसान, मेरी गारंटी पे भरोसा करना। पीएम किसान सम्मान निधि से देश भर के किसानों को दो लाख साठ हजार करोड़ रुपए भी भाजपा सरकार ने दिए हैं। छत्तीसगढ़ के हर किसान को भी इस योजना के तहत अट्ठाईस हजार रुपये मिले हैं और ये भी सीधे किसानों के बैंक खातों में दिए गए हैं। आपके कोदो, कुटकी जैसे मोटे अनाज श्री अन्न को देश विदेश के बाजारों तक पहुंचाने का बीड़ा भाजपा सरकार ने उठाया है। भाजपा सरकार बनेगी तो आपके इस श्री अन्न की भी अच्छी कीमत आपको मिलने वाली है। मेरे परिवारजनों, कांग्रेस के वादे बस्तर के उस मक्का प्लांट की तरह है। वो मक्का प्लांट वाली बात याद है ना? भूल गए। सालों पहले ये कांग्रेस वालों ने गाजे बाजे के साथ ये मक्का प्लांट का शिलान्यास किया था।
कांग्रेस के नेता कहते थे कि प्लांट लगेगा तो मक्का किसानों को ज्यादा पैसा मिलेगा। कहा गया था कि मक्का प्लांट से इथेनॉल बनाया जाएगा, लेकिन मक्का प्लांट को भी लटका दिया गया। जिन किसानों से जमीन ली गई थी उनकी सूद लेने वाला कोई नहीं है। लेकिन आज बस्तर के किसान पूछ रहे हैं, बताओ कक्का कहां गया हमारा मक्का, बताओ कक्का कहां गया हमारा, बताओ कक्का कहां गया हमारा मक्का प्लांट के नाम पर आपको धोखा देने वाले को क्या आप माफ कर सकते हैं? आप माफ कर सकते हैं? ऐसे धोखे को फिर से मौका दे सकते हैं? मेरे परिवारजनों, बीते पांच वर्षों में छत्तीसगढ़ के तेंदूपत्ता संग्राहकों को भी कांग्रेस की भ्रष्ट सरकार ने जमकर लूटा है। पिछली भाजपा सरकार बहुत बड़ी मात्रा में तेंदूपत्ता की खरीद करती थी, ज्यादा बोनस देती थी, दूसरी सुविधाएं देती थी। कांग्रेस सरकार ने इन सब पर ब्रेक लगा दिया। इसलिए तेंदूपत्ता संग्राहक मेरा आदिवासी भी कह रहा है, औ नहीं सही वो, औ नहीं सही वो, औ नहीं सही वो, बदल के रही वो। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, भाजपा सरकार बनते ही तेंदूपत्ता की खरीद का विस्तार किया जाएगा। यहां तेंदूपत्ते की अच्छी कीमत, उस पर खरीद भी होगी, बोनस और दूसरी सुविधाएं भी दी जाएगी। साथियों, ये मोदी है जो आपकी वन उपज का महत्व समझता है। 2014 तक कांग्रेस की सरकार सिर्फ पांच, छह या सात वन उपजों पर ही एमएसपी देती थी। आज देश भर में लगभग 90 वन उपज एमएसपी के दायरे में है।
छत्तीसगढ़ में भी दर्जनों वन उपजों आज एमएसपी पर मिल रहा है, तो ये भाजपा सरकार के कारण मिल रहा है। भाजपा सरकार ने ही जगह-जगह वन धन केंद्र खोले हैं, जिसमें बड़ी संख्या में हमारी आदिवासी बहनों को रोजगार मिला है। कांग्रेस सरकार तो आदिवासी परिवारों को पट्टे तक देने में लापरवाही कर रही है। कांग्रेस ने यहां पिछले पांच साल में जितने पट्टे दिए हैं, उससे पांच गुना अधिक पट्टे भाजपा सरकार ने दिए थे।